Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ मुंबई स्टाइल Sev पूरी की रेसिपी। जी हाँ, ये मुंबई स्टाइल Sev पूरी है, बहुत ही टेस्टी लगेगी। बनाते चलिए, let's go. सबसे पहले एक प्लेट ले लेंगे, जो भी प्लेट ले लीजिएगा। उसके अंदर ये Sev पूरी की पापड़ी आते हैं ना, ऐसे फ्लैट वाले, इसको ले लेंगे। अगर आपके पास ऐसे पापड़ी नहीं है तो लेकर पानी पूरी के जैसे आते हैं ना गोलगप्पे, उसको उसके साथ भी बना सकते हैं आप। जितना अच्छे से भर के ले लेने के बाद ये आलू है, ये इसको उबालते समय ही मैंने नमक डाल के उबाल लिया है। उबाल के इसको छील के निकाल के मैश कर लिया, बस इतना ही आलू, आलू में कुछ नहीं डालना। फिर थोड़ा थोड़ा आलू करके डाल देना है। एकदम महीन कटा हुआ प्याज डाल देना है। ऑनियन से बहुत ही टेस्टी लगती है। ये मेरी मम्मी की रेसिपी है और मम्मी आई हुई है तो मैंने उनसे मंगाया है ये Sev पूरी की पापड़ियाँ, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो घर में बन रहा था तो मैं बोली क्यों ना मैं आपसे शेयर किया जाए। उसके ऊपर ग्रीन चटनी मैंने बनाना सिखाया है आपको, ग्रीन चटनी डाल लीजिए, जितना भी आप तीखा खाते हो। बड़ा टेस्टी लगता है जी, मुंबई का फेमस डिश है ये। एकदम मस्त चटके लेके खाएँगे, चटके लेके खाएँगे आप लोग। नहीं तो पानी पूरी के साथ आते हैं उसमें भी डाल लीजिए। पानी पूरी गोलगप्पे आते हैं ना, वो भी बहुत ही, उसमें भी बहुत टेस्ट लगेंगे अगर ऐसा पापड़ी नहीं मिलती हो तो। फिर उसके ऊपर मीठी चटनी, मीठी चटनी भी डाल लिए। फिर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डाल लीजिएगा। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूले कैसा बना ये Sev पूरी की रेसिपी। फिर टमाटर भी मैं कटा हुआ डाल रही हूँ। फिर इसके बाद एकदम बारीक सेव आता है ये, ये हर जगह नहीं मिलता है, हमारे यहाँ भी नहीं मिलता, मैंने मुंबई से मंगाया था। अगर आपके थोड़ा सा मोटा सेव भी मिलता है तो उसको भी डाल लीजिए, वो भी बहुत ही अच्छा लगेगा, कोई बात नहीं। देखिए पूरा डाल लिया मैंने प्लेट भर के। इसके ऊपर ये भुना हुआ मूंगफली है, मूंगफली को बस ड्राई रोस्ट कर लीजिए, उसका छिलका निकाल दीजिए, उसको टुकड़े कर टुकड़े कर दीजिए, ऐसे करने से टुकड़े हो जाते हैं। बस वो डाल के सजा दीजिए। रेडी हो गया आपका टेस्टी टेस्टी Sev पूरी। ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना ये Sev पूरी की रेसिपी। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार तो बनाना बनता है आपका। लीजिए एक प्लेट, एक, एक ले लीजिए पूरी और मैं खा के दिखाती हूँ। हम्म, बहुत ही अच्छा है। आप लोग तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और पसंद के आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.